Hello friends, welcome back to my happy place, my terrace garden. मैं शिल्पा भोपाल से। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ गार्डनिंग में व्यस्त और मस्त ही होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं अपने गार्डन की कुछ सेटिंग्स चेंज करने लगी थी और साथ में मैं अपने crysynthmum पे भी कुछ काम कर रही थी, तो सोचा आप लोगों के साथ भी मैं इसे शेयर कर लेती हूँ। और देखिए, ये मेरे डबल पेटल वाले कन्हेर अब खिलना स्टार्ट हुए हैं और अब इनमें हर ब्रांच पर बहुत अच्छी सारी कलियाँ आई हुई हैं। पूरे सीज़न इसने मुझे ब्लूमिंग नहीं दी थी, इसके ब्लूमिंग का टाइम अब स्टार्ट हुआ है और काफ़ी अच्छी ये ब्लूमिंग कर रहा है। तो चलिए देखते हैं कि मैंने क्या-क्या आज, क्या काम अपने crysynthmum और शे-, शेवंती पे मैंने आज क्या काम किया है। इस टाइम पे अभी हिबिस, कैनाफ हिबिस्कस पूरे ही गार्डन में सेल्फ सीडलिंग से ये सारे ही मेरे प्लांट्स खिले थे और, उगे थे और आप देख सकते हैं कितनी प्यारी अभी इस पे ब्लूमिंग चल रही है। मेरे जितने भी कैनाफ हिबिस्कस के प्लांट्स हैं इस टाइम पे ऐसे ही भर भर के फ्लावरिंग कर रहे हैं और आप देख सकते हैं ये हर ब्रांच पे, इसके हर ब्रांच पे इतने सारे फ्लावर्स आए हुए हैं कि इन्हें देख के दिल खुश हो गया है। और मैं आपको दिखाऊं तो ये देखिए, यहाँ पे भी सारे ही कैनाफ हिबिस्कस जो हैं ये मेरे सारे ही ये कंपोस्टिंग के बिन में आप देख सकते हैं, ये सेल्फ सीडलिंग से कंपोस्टिंग बिन में लगे हैं और इतने प्यारे इस टाइम पे खिल रहे हैं। बहुत ही ज़्यादा अभी हर ब्रांच पे देखिए आप एक एक प्लांट में इतने इतने सारे फ्लावर्स लगे हुए हैं, बहुत ही। और अभी सब में बहुत सारी बर्ड्स भी बनी हुई हैं, तो बेहद खूबसूरत ये लग रहे थे, तो सोचा आप लोगों के साथ भी मैं इन्हें शेयर कर दूँ। ये देख सकते हैं बहुत ही प्यारे दिख रहे हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अभी मेरे Guldaudi पे काफ़ी अच्छी ग्रोथ मेरे प्लांट्स की होना स्टार्ट हो गई है और काफ़ी मेरे प्लांट्स जो हैं वो बुशी भी हो गए हैं, क्योंकि मैं इनके लगातार साथ साथ पिंचिंग भी करती ही रहती हूँ। तो अभी हमारे बारिशों में भी हमारे प्लांट्स से जितना भी न्यूट्रिएंट होते हैं वो सारे हमारे प्लांट से वॉश आउट हो जाते हैं और अब ये सही समय है कि हमें हमारे सारे ही जो परमानेंट प्लांट्स हैं उन्हें भी और जितने भी हमारे ये सीजनल फ्लावरिंग प्लांट्स जैसे कि सबसे मेन Guldaudi है, तो इसको हमें फर्टिलाइज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखते हैं मैं आज से क्या फर्टिलाइज़र देने वाली हूँ। सबसे पहला काम हमें जो हमारी गुलदाउदियों में करना है, क्योंकि अब बारिशों के बाद एकदम तीखी तेज़ धूप होने लगी है, दिन का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो प्लांट के ऊपर जितनी भी हमारी ये सूखी पत्तियाँ रहती हैं हमें पहले पूरी तरीके से प्लांट की बहुत अच्छे से सफाई करती रहने है रेगुलर बेसिस पे। ये देखिए आप इस तरीके से आपके प्लांट के ऊपर जितने भी सूखे पत्तियाँ हैं वो सारी आप निकाल लीजिए, प्लांट को बहुत अच्छी तरीके से पूरा क्लियर कर लीजिए, क्योंकि यही हमारे, हमारे प्लांट के ऊपर यही फंगस क्रिएट करते हैं जो सूखे पत्ते रहते हैं वो। तो इसीलिए हमें हमारा प्लांट सबसे पहले रेगुलर बेसिस पे हमको हमारा प्लांट जो है उसकी सफाई करनी है और हमारे प्लांट के ऊपर हमें फंजीसाइड का स्प्रे तो रेगुलर बेसिस पे करना ही है। आप देख सकते हैं मेरे सारे ही प्लांट्स पे मैंने स्प्रे करके रखा हुआ है, तो मेरे सारे ही प्लांट्स एकदम अभी इस टाइम पे तो टोटल हेल्दी हैं, कहीं पे भी कुछ माइट्स का इसके ऊपर अफेक्ट नहीं है। तो ये सारी इसके लिए हमको रेगुलर बेसिस पे इस पे फंजीसाइड का स्प्रे करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है।
साथ साथ आप ये पिंचिंग तो करते ही रहिए जो मैंने मेरे लास्ट वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किया था। ये इससे आपका प्लांट सबसे ज़्यादा घना इसी प्रोसेस से होता है। तो इस प्रोसेस के लिए कोई इसका कोई वो नहीं है कि आप इतने दिन बात करिए, उतने दिन बात करिए, घूमते फिरते आपको जब ये ऊपरी टिप्स प्लांट्स के ऊपर दिखने लगे, आप इसे सिंपली चलते फिरते इस तरीके से तोड़ते जाइए। ये हुई एक टिप। अब चलिए देखते हैं कि हमको इसको फर्टिलाइज किस तरीके से करना है। सबसे पहले हमारी जो सॉइल है वो उसकी हमें बहुत अच्छी तरीके से गुड़ाई कर लेनी है, क्योंकि बारिशों के बाद से हमारी जो सॉइल होती है ये बहुत ज़्यादा टाइट हो जाती है। वैसे तो मैं मेरे प्लांट्स की रेगुलर बीच बीच में गुड़ाई करती रहती हूँ, लेकिन फिर भी स्पेशली बारिशों के बाद हमारे प्लांट की जो प्लांट की जो मिट्टी होती है वो बहुत ज़्यादा कड़क हो जाती है। और सबसे मेन बात मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करना चाहूँगी कि मुझे कई सारे मेरे हमेशा ही मेरे वीडियोज़ में मुझे ये कमेंट आता है, पूछते हैं कि आप आपका जो पॉट है ये पूरी तरीके से भरती क्यों नहीं हो, आपका हमेशा पॉट जब भी मेरे सारे ही प्लांट्स आप देख सकते हैं तो मेरे प्लांट्स में जो मिट्टी होती है वो मैं पॉटिंग मिक्स जो है वो पूरी तरीके से नहीं भरती हूँ। मैं हमेशा इतना इतना चार उंगली का जो स्पेस है वो खाली छोड़ती हूँ। तो उसका मेन रीज़न ये होता है, चाहे मेरे परमानेंट प्लांट्स हो चाहे मेरे सीजनल प्लांट्स हो, मैं हमेशा ही अपने प्लांट में एडिशनल जो सॉलिड ड्राई फर्टिलाइज़र होता है वो मैं हमेशा ही रेगुलर बेसिस पे मेरे सारे ही प्लांट्स में ऐड करती रहती हूँ। तो जब हमारा प्लांट पहले ही, एक तो सबसे पहले जब हम लोग प्लांट लगाते हैं इतने बड़े पॉट में तो प्लांट का जो साइज़ होता है वो बहुत छोटा होता है। तो अगर हमारे इसमें मिट्टी जो पॉटिंग मिक्स है वो ज़्यादा हुआ और प्लांट छोटा है तो उसको इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। और अगर हमारा कभी गलती से पानी ज़्यादा डल जाए तो ज़्यादा मॉइस्चर से उसकी जो रूट्स हैं वो भी रूट रॉट होने का भी डर रहता है। हालाँकि अब तो पानी डाल डाल के इतना परफेक्शन इतना तो आ गया है कि कौन से प्लांट को कितना पानी देना है, फिर भी अब वो मेरी हैबिट में आ गया है कि कम मैं उसमें पॉटिंग मिक्स भरूँ। और जो इसका सबसे मेन रीज़न है मेरा ये करने का वो ये है कि मैं अपना जो ड्राई ड्राई फर्टिलाइज़र है वो रेगुलर रेगुलर बेसिस पे इस पर डालती रहती हूँ। तो जब आप एक इंच का एक एक दो दो मुट्ठी इसमें ड्राई मिक्स डालेंगे और उसके बाद एक लेयर आप अगर इसके ऊपर सॉइल की डालते हैं तो वो ऑटोमेटिकली धीरे धीरे करके मेरा पॉट जो है वो पूरी तरीके से भर जाता है। इसीलिए मेरे अक्सर पॉट्स जो रहते हैं, जब मैं पॉट तैयार करती हूँ उस टाइम पर मेरे पॉट में हमेशा ही इतनी इतनी चार चार उंगल की जगह जो है वो मैं हमेशा ही छोड़ के रखती हूँ। तो चलिए देखते हैं मैं इसमें आज क्या डालने वाली हूँ। सबसे पहले ये देखिए मेरे ये भी प्लांट्स है, दिन भर की तेज़ धूप में आप देख सकते हैं प्लांट्स की हालत क्या हो रखी है। बाकी सारे प्लांट्स तो नहीं, पर एक दो प्लांट्स की लीव्स देखिए आप कितनी पीली हो गई हैं। तो ये मैंने इसकी बहुत अच्छे से गुड़ाई कर ली है। चूँकि मेरे पॉट में पहले से ही मिट्टी कम थी इसलिए मैं इसकी सॉइल नहीं निकालूंगी। लेकिन एक जो सबसे इंपॉर्टेंट टिप है आप लोगों के लिए वो यही है कि हम जब भी हमारे पॉट में कोई सा भी फर्टिलाइज़र जो है वो हम ऐड करते हैं तो डायरेक्टली हम इसके ऊपर ना करें। हम इसमें से पहले आपकी जो गुड़ाई करके आप एक आध मुट्ठी की जो सॉइल है, पॉटिंग मिक्स है, उसको निकाल लीजिए, जिससे कि जब हम ये वाला, ये देखिए, ये मेरा ड्राई मिक्स फर्टिलाइज़र है जो मैंने रेडी करके रखा हुआ है और ये मैं इसकी रेसिपी मैंने अपने चैनल पे शेयर भी करी है। अगर आप लोग देखना चाहें तो डिटेल में जाके इसकी रेसिपी को देख सकते हैं। अगर आप लोगों के पास अभी ये ड्राई मिक्स तैयार नहीं है तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपके पास जो भी वर्मी कंपोस्ट या किचन किचन वेस्ट कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट जो भी है, आप वो उसमें थोड़े से दाने अगर आप केमिकल यूज़ करते हैं तो थोड़े से दाने डीएपी के डाल के आप उसको बना सकते हैं, बोन मील डीएपी वगैरह डाल के। वैसे अगर आप ये वाला फर्टिलाइज़र बना के रख लेते हैं तो आपको फिर अलग अलग से कोई भी चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें इसी में ही रहती हैं। तो हमको अलग से कुछ भी नहीं डालना रहता, बस एक मुट्ठी हमने ये हमारा ड्राई मिक्स डाला और बस हमारा काम ख़त्म। तो देखिए इस तरीके से मैं जो इसके नीचे नीचे की डंडियाँ रहती हैं ये भी निकाल देती हूँ, जिससे कि हमारा जो प्लांट है वो एक ही स्टेम के ऊपर ऊपर की तरफ़ बड़ा हो और ऊपर हम इसको अच्छी तरीके से पिंचिंग कर करके घना कर लें। तो मैंने इसमें अभी एक मुट्ठी अपना ये ड्राई मिक्स फर्टिलाइज़र डाल दिया है, खूब अच्छे से आप देख सकते हैं। बहुत अच्छी तरीके से मैंने इसमें ड्राई मिक्स फर्टिलाइज़र को मिला लिया है। अब मैं इसके ऊपर डालूँगी, ये देखिए, चूँकि अब मैंने इसके ऊपर ये फर्टिलाइज़र डाला है तो अब हमें इसके ऊपर एक जो लेयर है वो हमें सॉइल की डालनी होगी, जिससे कि हमारा जो कंपोस्टिंग, जो हमने कंपोस्ट डाली है उसमें जितने भी हमारे माइक्रोबियल एक्टिविटीज़ हैं उसको फास्ट करने के लिए, और उसके ऊपर एक लेयर बिछी रहने से अंदर इसका मॉइस्चर बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन रहेगा। तो इसके ऊपर हमको एक लेयर सॉइल की डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। छोटी छोटी सी टिप्स हैं लेकिन बहुत ज़्यादा ध्यान में रखने वाली होती हैं। तो देखिए मैंने इसके ऊपर ये मेरी मिट्टी रखी हुई थी एक पॉट में, तो मैं ये इसके ऊपर एक जो लेयर है ये मेरी इस तरीके से मैं अपने सॉइल की डाल दूँगी। ये देखिए, तो बस इस तरीके से मैंने इसको तैयार कर लिया है और अब इसके ऊपर मैं खूब अच्छे से पानी डाल दूँगी। और फंजीसाइड का स्प्रे तो चूंकि मैं रेगुलर बेसिस पे करती ही रहती हूँ, तो आप इसके बाद इसके ऊपर फंजीसाइड का एक बार स्प्रे भी ज़रूर करिएगा। और देख सकते हैं आप मेरे सारे ही प्लांट जो हैं वो कितने ही हेल्दी ग्रो हो रहे हैं। इन सब में मैं अपना फर्टिलाइज़र जो है वो ऐड कर चुकी हूँ। और आपको मैं दिखाऊँ तो ये देखिए आप, ये मेरे जो प्लांट्स हैं इनको मैंने सिर्फ, ये मेरी कटिंग्स हैं, और दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए, ये सिर्फ मेरे प्लांट्स की कटिंग्स थी, ये मेरे पास जगह नहीं थी तो मैंने ये टब में अलग अलग कलर्स के ऐसे मेरे पास चार से छः बाउल्स में मैंने कटिंग्स लगा के रखी हुई है। और ये सिंपल मेरी सैंड और मिट्टी में मैंने कटिंग्स लगा दी थी। आप देखिए चार पांच कटिंग्स हैं ये सिर्फ। और फिर मेरे पास ज़्यादा जगह नहीं थी पॉट्स की, पॉट्स भी नहीं थे और जगह भी नहीं है कितने कितने पॉट्स में मैं शेवंती लगाऊं, तो सोच करके मैंने एक में ही इसमें कटिंग फिर मैंने ट्रांसप्लांट नहीं करी और इसी में पड़े रहने दी और इसको मैं रेगुलर पिंचिंग करती रही। तो आप देख सकते हैं कि ये इसी छोटे से पॉट में भी कितनी ज़्यादा घनी हो गई हैं। देखिए कितनी सुंदर लग रही हैं। इसका कहीं हुआ तो मैं आपको छोटा सा जब मैंने लगाया था, इतनी इतनी सी सिंपल इतनी इतनी सी कटिंग्स मैंने लगाई थी। मैं आपको बताऊँ तो ऊपर का टिप का जरा सा जो हिस्सा होता है, आप समझिए कि इतनी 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 सी कटिंग्स मैंने उस टाइम पे बारिश के टाइम पे इसको इसको लगा दी थी और आप देखिए कितने बुशी प्लांट्स ये बन गए हैं। और इसकी बस सिंपल बात है कि मैं कटिंग इसकी रेगुलर करती रही। आज मैंने इसको फर्टिलाइज़ किया है क्योंकि ये सिर्फ सैंड और सॉइल में लगे हुए थे, इसमें कुछ भी फर्टिलाइज़र ऐड नहीं किया था मैंने। तो आज मैंने इन सब में फर्टिलाइज़र भी ऐड किया है और अब जल्द ही मैं अपने गार्डन में अपने मैंने आज सरसों खली भी भिगा के रखी हुई है, दो तीन दिन हो गए हैं। आजकल में मैं सरसों खली भी अपने सारे ही प्लांट्स में अप्लाई करूँगी, जिससे कि अब रेगुलर रेगुलर बेसिस पे हर हफ्ते टू हफ्ते मैं इसमें सरसों की खली डालने वाली हूँ। और आप ये देख सकते हैं मेरे मुसांडा की ब्लूमिंग कितनी शानदार दिख रही है। सबसे ज़्यादा इस टाइम पे मेरे गार्डन में अगर कोई प्लांट ब्लूम कर रहा है तो वो मुसांडा है। और अभी मैंने यहाँ का स्टैंड हटाया है, जो मेरी ये जगह थी, यहाँ पे मेरे एक बड़ा सा स्टैंड रखा हुआ था, मैंने यहाँ का हटाया है। अभी मैं विंटर के रोज़ सुबह थोड़ी थोड़ा काम कर रही हूँ, जिससे कि आगे के लिए मैं विंटर की प्रिपरेशंस कर सकूँ।
तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मैंने सारे ही मेरे प्लांट्स में अच्छे से गुड़ाई करके पूरे में खाद दे दी है। यहाँ की थोड़ी सफाई करना शुरू कर दी। यहाँ पे मेरा एक जो प्लैंक रखा हुआ था वो मैंने अभी हटा दिया है और यहाँ से अच्छे से मैं अभी पूरे इसके नीचे से आप देख सकते हैं झाड़ू लगा रही हूँ। और प्लांट्स तो मेरे अभी सारे इसी तरीके से रखे हुए हैं, इन्हें सबको जमाना है, तो देखती हूँ कैसे क्या जमा सकती हूँ।
तो बस फ्रेंड्स मेरे आज के वीडियो में इतना ही था। अगर आप लोगों को मेरा आज का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरा आज का वीडियो कैसा लगा। जल्दी किसी नए वीडियो में आप लोगों से मुलाकात होगी फ्रेंड्स, तब तक ले bye, take care and happy gardening.